सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज जो औषधि हम आपको बताने वाले हैं उसका नाम है स्वर्ण मधु और ये आपके पूरे शरीर का कायाकल्प करने की शक्ति रखती है। ये दिल, दिमाग और आपके शरीर को चुस्ती फुर्ती ला बनाती है और ये आपके जो स्मरण शक्ति होती है उसमें बहुत अच्छा काम करती है। आज हम आपको इसी के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। यह आप किन किन रोगों में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, कैसे आप इसका प्रयोग करेंगे, ये सभी जानकारी आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए। तो चलिए सबसे पहले देख लीजिए, ये जो स्वर्ण मधु आता है ये धन्वंतरी कंपनी का आता है। ये आप इसका पूरा एड्रेस देख सकते हैं और इनके कस्टमर केयर पर भी बात कर सकते हैं। इन्होंने पूरा अपना एड्रेस इसमें दिया हुआ है। अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, इसमें जो औषधीय तत्व इस्तेमाल किए गए हैं इसको बनाने के लिए, उनमें सबसे पहले जो औषधि है वो है,
इसमें है अर्जुन, पीपला मूल, शंख पुष्पी, ब्रह्मी, मालकांगनी, सौंठ, तुरंजबीन, मुचकंद फूल और इसके अलावा छुआरा, सफ़ेद मूसली, कोंच के बीज, बिदारी कंद, सितावर, अश्वगंधा। ये सभी औषधि जो हैं बहुत ही अच्छी औषधि है, पावरफुल औषधि है और इनके योग से इसको बनाया गया है। इन सभी औषधियों की जानकारी अगर आपको अलग-अलग चाहिए तो आप हमारे चैनल जड़ी बूटी परिचय पर जाकर के इनके बारे में अलग-अलग से विस्तार से जान सकते हैं। उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप और भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसके और गुणों के बारे में। ये जो औषधि है ये शरीर और हृदय को बल देती है और ये नया खून पैदा करती है, शरीर में शक्ति और स्फूर्ति पैदा करती है। जिन लोगों के मन में ऐसे ख्याल आते हैं जो शरीर कमज़ोर है या फिर टेंशन रहती है या शरीर पर जो है रौनक नहीं है, शरीर में जान नहीं है या फिर जो है उनका मन प्रसन्न नहीं रहता, ऐसी स्थिति में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये आपको जो है स्फूर्तिवान बनाएगा और आपके शरीर में नई ऊर्जा और नया जोश पैदा करेगा। इसके अलावा ये आपके हृदय को बल प्रदान करता है, हृदय को मजबूत करता है और ये आपके दिल और दिमाग दोनों को ही ताकत देता है। इसके सेवन से आपकी स्मरण शक्ति इतनी तेज हो जाएगी कि आप जो भी याद करेंगे वो जल्दी से याद होगा। और जो लोग पेपरों की तैयारी कर रहे हैं या जो लोग पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान लगाना चाहते हैं तो उसको इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। बच्चों को आप इसका सेवन ज़रूर कराइए, क्योंकि उनके जो दिमाग का विकास होता है वो इसके इस्तेमाल से ज़्यादा जल्दी होगा। और जो लोग पढ़ लिख कर के कुछ भी भूल जाते हैं या कुछ भी सामान रख कर के इधर उधर भूल जाते हैं, उनके लिए ये रामबाण सिद्ध होगा। और आप इसका सेवन लगातार करेंगे तो आपके जो है शरीर की कांति को बढ़ाएगा। शरीर में अगर कहीं पर भी कमजोरी है उसको ये दूर करेगा। आँखों के नीचे जो काले धब्बे होते हैं या जो आँखों के नीचे डार्क सर्कल सा बन जाता है, उसमें भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। जिन लोगों को चक्कर आते हैं चलते समय या आँखों के आगे अंधेरा छा जाता है, ऐसी स्थिति में भी अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो ये आपको आश्चर्यचकित करने वाले लाभ देगा। इसका प्रयोग आपको अवश्य करना चाहिए। ये आप लगातार अगर तीन महीने का इसका एक कोर्स भी करते हैं पूरे साल में तो आपको इससे बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और आप जो है पूरे साल जो है चुस्ती फुर्ती से भरपूर रहेंगे। आपको अन्य कोई भी औषधि खाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसका इस्तेमाल आप अपने चिकित्सक की सलाह से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अब जान लेते हैं इसके मात्रा के बारे में। दोस्तों, इसकी जो मात्रा है वो 10 से 20 एम एल तक आप इसको ले सकते हैं। ये आयु और रोग के अनुसार अलग-अलग हो सकता है। इसको आप अपने चिकित्सक की सलाह से आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। ये जो पैकिंग आता है 180 एम एल की पैकिंग में उपलब्ध है। इसका जो अभी फ़िलहाल का रेट है वो वन एट्टी नाइन, एक सौ नवासी रुपये है। ये आप समय के अनुसार इसका प्राइस कम या ज़्यादा हो सकता है। ये अपने आप से आप मार्केट में आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आप इसको हमसे मंगाना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके इसको मंगवा भी सकते हैं, या अन्य कोई औषधि जो आपको नहीं मिल रही है वो भी आप हमसे संपर्क करके मंगवा सकते हैं। यकीन मानिए, ये जो औषधि है अगर आप इसका तीन महीने तक लगातार इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके जीवन का पूरा जो है सार ही बदल देगी। ये औषधि आप बच्चे, जवान और बूढ़े तीनों को ही इसका प्रयोग करवा सकते हैं। दिमागी कमजोरी, शारीरिक कमजोरी को ये बिल्कुल समूल रूप से नष्ट कर देता है। इसका इस्तेमाल आप इसको पानी में मिला कर के कर सकते हैं या चिकित्सक की सलाह से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर के ज़रूर बताइए। अगर आपका इसके संबंध में कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अगर आप इसके बारे में पहले से जानते हैं या आपका कोई अनुभव रहा है इसके साथ, स्वर्ण मधु के साथ, या आपने कभी प्रयोग किया है, आपको इसके रिजल्ट कैसे लगे, अपने अनुभव आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में लिख करके अपने अनुभव हमें बताइए ताकि और भी लोग इसको देखें और इसके बारे में जान सके। तो दोस्तों, इस जानकारी को आप ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए क्योंकि आज के ज़माने में बहुत ज़्यादा लोग मानसिक रोगों से ग्रस्त हैं, शारीरिक कमजोरी से ग्रस्त हैं, जो अपना जीवन सुखी ढंग से नहीं जी पा रहे हैं। उनके लिए ये एक वरदान साबित होगी।
आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो के संबंध में अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी और भी अच्छी अच्छी जानकारी आपको देते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।